दमोह जिले में 44 वर्षों से प्रभु श्री राम की जन्मोत्सव की भव्य शोभा यात्रा निकाली जाती है। तो राम जन्मोत्सव के पूर्व वाहन संदेश रैली निकाली जाएगी तो वहीं राम नवमी पर विशाल शोभा यात्रा भी निकाली जाएगी। आयोजन को लेकर के जानकारी देते हुए अनुनय श्रीवास्तव ने बताया कि 44 वर्षों की इस परंपरा का निर्वहन दमोह की जनता, राम भक्त इस तरह से करेंगे। Bureau report, ACN news.
जय सिया राम। श्री रामनवमी के अवसर पर जैसा कि दमोह में एक परंपरा रही है श्री राम जी सेवा समिति की, कि पिछले चवालीस वर्षों से राम जी की भव्य शोभा यात्रा निकलती है, उसका निर्वहन हम इस वर्ष भी श्री राम जी सेवा समिति की ओर से करने जा रहे हैं। उसमें हम एक दिन पहले वाहन रैली लेकर मोरगंज गल्ला मंडी से प्रारंभ करेंगे, जिसकी नेतृत्व हमारे समिति के महामहिम अध्यक्ष पवन पुत्र हनुमान करेंगे, जो वाहन रैली घंटाघर, टॉकीज तिराहा, पुराना थाना, शेंडे तिगड्डा, गढ़ी मोहल्ला होती हुई धर्मपुरा से समन्ना जाएगी, जहां समन्ना के हनुमान मंदिर में हमारे महामहिम अध्यक्ष हनुमान जी का पूजन अर्चन कर हम वापस लौटेंगे और धर्मपुरा बड़ापुरा होते हुए पठानी मस्जिद के सामने से गौरी शंकर तिगड्डा और उसके बाद बड़े पुल बड़े पुल पे से आ, पलंदी चौराहा, मल्लपुरा में से होते हुए पलंदी चौराहा और बूंदा बहूजी मंदिर में आकर हमारी ये वाहन रैली समाप्त होगी। अगले दिन यानी कि रामनवमी के दिन हमारी भव्य शोभा यात्रा, जिसके स्वरूप बूंदा बहू मंदिर से निकलकर पहले मोरगंज गल्ला मंडी पहुंचेंगे और मोरगंज गल्ला मंडी में कई राम भक्त और कई संस्थाएं मिलकर एक भव्य शोभा यात्रा लेकर हम रामनवमी की शोभा यात्रा प्रारंभ करेंगे, जो घंटाघर घंटाघर से टॉकीज तेराहा, टॉकीज तेराहा से पुराना थाना, पुराना थाना से सिटी नल, सिटी नल से महाकाली चौराहा, महाकाली चौराहा से बड़ा पुल, बड़ा पुल से होते हुए बर्तन बाजार से बूंदा बहू मंदिर में समाप्त होगी। हमारी कोशिश है कि जो पिछले चवालीस वर्षों की परंपरा दमोह में हमारे पूर्वजों ने हमारे हाथों में लाकर सौंपी है, हम अपने पूरे निष्ठा, मन, वचन और कर्म के संग उसका निर्वहन करते चलें। आगे जैसी प्रभु श्री राम जी की इच्छा होगी वैसा निर्वहन होगा। जय सिया राम।